सब्र कर मेहनत जारी है, सब्र कर मेहनत जारी है, वक्त खुद कहेगा अब तेरी बारी है। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल maths with fun में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? I hope enjoy कर रहे होंगे और अपनी आगे की प्रिपरेशन में लगे हुए होंगे। ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है खास स्टूडेंट्स के लिए, वो है B S F head constable R O और आर एम के लिए। इनकी कट ऑफ के डिस्कशन करने वाले हैं हम। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, खास वीडियो है और बहुत ही ध्यान से आपको देखना है। ये वीडियो किसका है? BSF head constable RO यानी रेडियो ऑपरेटर और आरएम यानी रेडियो मैकेनिक का cut off 2022। इसके बारे में यहाँ कुछ डिस्कशन करने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं ये बहुत ही ज़्यादा एग्जैक्ट और फायदेमंद आपके लिए होने वाला है आगे की प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि जैसे आप सभी को पता है कि आरओ के लिए भी डिटेक्शन का एक 50 मार्क्स का एग्जाम और होगा। तो आपको क्या करना है, प्रिपरेशन करनी होगी आरओ के लिए। तो अभी देखिए, अब यहाँ कट ऑफ की बात करें, सबसे पहले आरओ की यानी रेडियो ऑपरेटर, रेडियो ऑपरेटर की बात करें, और दूसरा है क्या, रेडियो मैकेनिक, रेडियो मैकेनिक। इनकी वैकेंसीज की अगर मैं बात करता हूं तो इनकी वैकेंसीज कितनी कितनी थी आप सभी को याद है क्या? वैकेंसीज थी रेडियो ऑपरेटर की 982 और रेडियो मैकेनिक की 330। आप सभी को पता है कि नेक्स्ट स्टेज के लिए जो बुलाया जाए वो लगभग 20 गुना स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा। ये 20 गुना स्टूडेंट्स इन्हीं का 20 गुना होंगे। इसमें आपको एक चीज बता दें कि एक्स सर्विसमैन और जो भी कैटेगरी है उन सबके भी क्या है, पद इंक्लूडेड हैं। तो आपको कुछ कट ऑफ मैं बताता हूं यहाँ पे। जैसे सबसे पहले कैटेगरी की अगर बात करेंगे, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी। आरओ के लिए क्योंकि ओबीसी की वैकेंसी जीरो थी तो इसकी कट ऑफ यहाँ पर नहीं देखने को आपको मिलने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आपकी कट ऑफ क्या जा सकती है। अगर मैं बात करता हूं आपके जनरल के लिए, रेडियो ऑपरेटर के लिए, ये लगभग पिचासी मार्क्स से 90 मार्क्स के बीच में आप क्वालिफाई कर जाएंगे। लगभग पिचासी मार्क्स से 90 मार्क्स के बीच में आप अगले स्टेज के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। ऐसे अगर रेडियो ऑपरेटर के लिए बात करें, क्योंकि आपको पता है वैकेंसीज कम है, वैकेंसीज कम है तो क्या होगा, कट ऑफ थोड़ी सी ऊपर जाएगी इसकी तुलना में। तो ये रहने वाला है लगभग 95 से 100 के बीच में, 95 से 100 के बीच में आपकी कट ऑफ। ओबीसी की जैसे मैंने बताया रेडियो ऑपरेटर की क्योंकि वैकेंसी ही जीरो थी, वैकेंसी जीरो थी तो यहाँ के कट ऑफ का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो रेडियो मैकेनिक के लिए ओबीसी की क्या हो सकती है, 85 से 90 मार्क्स के बीच में। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की। अगर ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में ये लगभग आपको 80 टू 85 रेडियो ऑपरेटर की देखने को मिलेगी।
क्योंकि ओबीसी के क्या हो जाएंगे, जनरल में चले जाएंगे, आपको पता है, और इसकी वैकेंसी ईडब्ल्यूएस की भी अच्छी खासी है, तो ये थोड़ा सा कट ऑफ इसकी डाउन जाएगी, ठीक है। तो कट ऑफ कितनी, 80 से 85 के बीच में कट ऑफ जा सकती है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं यहाँ आरएम के लिए तो इसकी कट ऑफ भी लगभग 85 से 90 के बीच में या फिर 90 प्लस ही आप मान के चलें, क्योंकि आपको पता है कि रेडियो मैकेनिक की वैकेंसीज हैं काफ़ी कम, तो कट ऑफ भी जाएगी थोड़ी सी ज़्यादा। तो कट ऑफ अगर थोड़ी ज़्यादा जाएगी तो 90 प्लस आप ईडब्ल्यूएस का मान के चलिए। आपको ये बता दिया जाए कि कोई फ्यूचर तो बता नहीं सकता है, ये सिर्फ एक अनुमान होता है जिसके आधार पर आप अपनी आगे की प्रिपरेशन जरूर करते रहिएगा, क्योंकि ये प्रिपरेशन करेंगे तो ही आपको आगे जाके फायदा होगा। अगर मान लीजिए आप प्रिपरेशन करते हैं और आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आगे का स्टेज में आप बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, और अगर सिलेक्शन हो जाता है और आप निराश होकर अभी बैठ गए थे तो आप आगे की स्टेज में परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा और आप हमेशा उसके बारे में पछताते रहेंगे। तो एससी के लिए अगर बात करूं तो ये लगभग 70 से 75 के बीच में रहने वाला है मामला। और अगर एससी के लिए आरएम की बात करें तो ये 75 टू 80 के बीच में कट ऑफ रहनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। अब ऐसे ही एसटी का देख लेते हैं, वो 68 से 78, इसको इतना ना मान करके आप ही मान के चलिए 65 टू 70 के बीच में मान के चलिए, 65 टू 70। अब एसटी के लिए देखते हैं, अब एसटी के लिए देखते हैं, और एसटी में आप ये मान के चलिए कि आपकी कट ऑफ से 65 टू 70 के बीच में लगभग रहने वाली है। और ऐसे आरएम के लिए ये लगभग 68 टू 72 मानिए के चलिए आप, ये क्योंकि थोड़ी सी इसके तुलना में ज़्यादा जरूर रहेगी, आरओ की तुलना में आरएम की कट ऑफ थोड़ी सी ज़्यादा जाएगी। तो आपने यहाँ देखा दोस्तों, एक एक करके हमने सभी कैटेगरी की कट ऑफ के बारे में बात करी और आपको ये एक आइडिया दिया, फेयर आइडिया कि आप आगे की प्रिपरेशन कैसे करें और क्यों करें, ये आपको पता चल चुका होगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों और चीजें आपको समझ में आई हैं और आगे की प्रिपरेशन के लिए तैयार हैं तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ताकि आगे की इंफॉर्मेशन सभी आपको मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं अगले एक यूजफुल और वीडियो में। Thank you so much, bye bye, जय हिंद।